चालेस साल से मैं कॉंग्रिस थी बहुत एक जर्मट कारे करता हूँ और बहुत मैंने अपना जीवन कॉंग्रिस हो दिया लेकिन सालों से मैं देख दिया रहे हैं कि हर्याना के अंतर जो है वो एक व्यक्ति सेंट्रिक जो है पार्टी बन गई और जो चाहते ही नहीं कि कॉंग्रिस पार्टी आगे बढ़े वो उन नीतियों के उपड़ चलते हैं तो आप समझ सकते हैं कि कॉंग्रिस का कभी भड़ावा हो नहीं सकता था हर्याना में इस तरह के उसमें वो यही कारण रहा कि किसी और को बरदाश्ट नहीं कर सकते और उनको अगर यह लगता है कि थोड़ा सा भी कोई बराबर का आने वाला है तो उसको खतम कर दो उसको नश्ट कर मैं आपको नहीं लगता कि जाट समाज में फैट बनाना बिज़ेपी के लिए खूद पड़ी चुनाओगी है उसमें आपको बेलत करने पड़ेगी जाट समाज जो है या कोई भी समाज पहली बात तो यह है चौदरी बंसीलाल जी का हमारा परिवार है जात पात की हमने राज से पर जो है हम चलेंगे और अपने कारे करताओं को उनके उपर लेकर जाएंगे और आप देख रहे हैं कारे करताओं के अंदर बहुत जोश है दस साल से जो है यह रीते बैठें इनके साथ जो है दो बहात करी गई इनके साथ जो है दूसरा बरताव करा गया तो जो है आप समझ सकते हैं कि कितनी बेतना जो है हमारे कार्यकरताओं के साथ है और आज जो भी ये कदम उठाया है वो इसलिए कि मेरा कार्यकरता जो है मेरा जो इलाका है हमारे जो लोग हैं उनको उनका हक मिल सके और वो हक जो है उनको बराबरी का मिले ना ये ना हो कि कम और ज्यादा वाली बात जो होती आई है वो हो और इसलिए जो है हमने ये कदम उना है मैं जो भी मेरे को कार्य दिया जाएगा वो कार्य जो है मैंने हमेशा से हरियाना के अंदर आप ने देखा है दिली वालों ने भी देखा है कि बहुत एमानदारी के साथ मैंने काम कराए और हमेशा करमटता के साथ कराए उसी तरह से अब आने वाला समय बाजपा का पर्चम उठाकर जबरदस काम करें हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद